तो हमारा अगला ज़िला है नारायणपुर, और यहाँ का ज़्यादा जानकारी तो नहीं है, सिर्फ थोड़ा बहुत जानकारी है, बाकी सभी जगह पे ये जंगल ही जंगल से घिरा हुआ है। तो चलिए देखते हैं, ये इस प्रकार से नारायणपुर का मैप है, ये इस तरह से। इसमें ध्यान देंगे, ये ऊपर वाले भाग में इधर कांकेर है, यहाँ पे कोंडा गांव और नीचे बीजापुर और इधर महाराष्ट्र, ठीक, यहाँ से यहाँ तक महाराष्ट्र, ठीक, यहाँ से यहाँ तक ये कोंडा गांव है, यहाँ से यहाँ तक ये बीजापुर है और ये वाले भाग में ये कांकेर है, ठीक, ये इस तरह से है। अब इसके बाद यहाँ नेशनल हाईवे, तो ये नेशनल हाईवे 130 डी है, कोंडा गांव से लेकर के नारायणपुर तक। हमने कोंडा गांव में इसके बारे में बात किया था, नेशनल हाईवे 130 डी के बारे में। तो ये नेशनल हाईवे 130 डी और यहाँ पे एक स्टेट हाईवे है, स्टेट हाईवे 5, स्टेट हाईवे 5, ठीक, ये स्टेट हाईवे 5 है। और तहसील ये ओरछा और ये नारायणपुर, ठीक है, सिर्फ यहाँ पे दो ही तहसील हैं, ठीक, कौन कौन सा, नारायणपुर और ओरछा। ये अबूझमाड़, इसको छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी बोलते हैं, छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी अबूझमाड़ की पहाड़ी इस वाले भाग में है। ऐसे छत्तीसगढ़ के चेरापूंजी इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे सबसे अधिक, मतलब छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक वर्षा होती है। छत्तीसगढ़ में देखा जाए तो सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है, ये अबूझमाड़, अबूझमाड़ की पहाड़ी में होती है। इधर से वर्षा मतलब मानसून आकर के अबूझमाड़ की जो पहाड़ी है वहाँ पे सबसे अधिक वर्षा कराती है। और इसके बाद यहाँ पे खुरसेल घाटी, इस वाले भाग में खुरसेल घाटी है। खुरसेल घाटी सागौन वनों के लिए प्रसिद्ध है, याद रखिएगा। खुरसेल घाटी, ये वाली जो घाटी खुरसेल घाटी, इस सागौन वनों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पे खुरसेल झरना भी है, खुरसेल जलप्रपात या फिर खुरसेल झरना। और इसी वाले क्षेत्र में जाटलूर नदी है एक, ठीक है, इस तरह से जाटलूर नदी है। जाटलूर नदी में मगरमच्छ का संरक्षण किया जाता है, इसको हमने नेशनल पार्क वाले वीडियो में देखा था, तो और डिटेल में जानना है तो वहाँ देख सकते हो। तो जाटलूर नदी में मगरमच्छ का संरक्षण किया जाता है। यहाँ पे छोटे डोंगर, छोटे डोंगर है वहाँ पे लौह अयस्क पाए जाते हैं, ठीक। तो खनिज में सिर्फ यहाँ पे लौह अयस्क है, छोटे डोंगर वाले क्षेत्र में लौह अयस्क मिलता है, बाकी तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये नारायणपुर है, इसमें बस इतना ही इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पे यही है, सिर्फ दो ही तहसील है, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ दो ही तहसील है ये।
ठीक है, तो ये नारायणपुर जिला। तो अगला जिला में देखेंगे जो भी है बीजापुर में, और थोड़ा सा मतलब थोड़ा बहुत ज़्यादा जानकारी है बीजापुर और ये दंतेवाड़ा। और सुकमा भी उतना, सुकमा में भी ज़्यादा कुछ जानकारी नहीं है, तो छोटा सा वो भी है, उसको भी देख लेंगे। चलिए, तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं फिर नए वीडियो में।